The number of elements of order 5 in the group Z15 cross Z5। तो ये यहाँ पर हमें एक direct product दे रखा है और उसमें 5 ऑर्डर के कितने एलिमेंट्स होंगे ये हमें पता करना है। यानी कि जो हमें यहाँ पर एलिमेंट्स हैं वो ऑर्डर पेयर वाइज होंगे और इस एलिमेंट का जो हमें ऑर्डर चाहिए वो हमें चाहिए 5। तो एलिमेंट्स का जो ऑर्डर 5 हमें चाहिए वो किस तरह से आता है, इंडिविजुअल ऑर्डर का एलसीएम। यानी कि अगर हमें ऑर्डर पेयर का ऑर्डर पेयर का अगर ऑर्डर निकालना है तो ये कैसे निकालते हैं हम, order of A comma order of B, और ये ऑर्डर हमें चाहिए जो एलसीएम चाहिए वो 5 चाहिए। तो हमें यहाँ पर ये देखना है क्योंकि हमारे पास जो ग्रुप हैं जिसका direct product किया गया है वो Z15 और Z5 है, तो हमें देखना होगा Z15 में ऐसे कितने एलिमेंट्स हैं जिनका ऑर्डर 5 है, Z5 में ऐसे कितने एलिमेंट्स हैं जिनका ऑर्डर 5 है। या हम एक तरह से देख सकते हैं कि अगर मैं ए Z15 से चूज करता हूं और बी Z5 से, तो इन दोनों एलिमेंट्स का ऑर्डर का कॉम्बिनेशन यानी कि order of A comma order of B, इनका जो एलसीएम है वो 5 आना चाहिए। तो मैं कैसे ला सकता हूँ, जैसे ऑर्डर ए का ऑर्डर ए 1 हो जाए, बी का ऑर्डर 5 हो जाए, तब भी मेरा एलसीएम 5 आ जाएगा। या मेरे पास जो है सेकंड ओ का ए का ऑर्डर 5 हो जाए, बी का ऑर्डर 1 हो जाए, तब भी मुझे 5 एलसीएम मिलेगा। या सेकेंडली दोनों ही एलिमेंट ए और बी का ऑर्डर 5 हो जाए तब भी मुझे एलसीएम 5 मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखा आप 5 किस तरह से ला सकते हैं। तो बेसिकली मेरा जो टारगेट है वो क्या है, LCM of order A comma order B, ये मुझे 5 लाना है। और इसके लिए जो मेरे पास पॉसिबिलिटी आई है वो क्या क्या है, ऑर्डर ए 1 हो जाए, बी का 5 हो जाए, या ए का 5 बी का 1, या दोनों के ऑर्डर 5 हो जाएं। क्योंकि हम जेड एन में देख रहे हैं जो कि साइक्लिक ग्रुप है और इसमें किसी भी ऑर्डर के एलिमेंट्स कितने होंगे ये हम कैसे पता कर सकते हैं, फाई एन की, यानी कि आइलर फाई फंक्शन की हेल्प से। तो ऑर्डर 5 के कितने एलिमेंट्स होंगे ये हम कैसे निकालेंगे, फाई 5 से, और इसकी वैल्यू 4 होती है। तो 1 इंटू फोर, 1 इंटू फोर यानी कि इस तरह से ऐसे 4 कॉम्बिनेशन मिलेंगे जहां पर ए का ऑर्डर 1 हो और बी का ऑर्डर आपका 5 हो, तो यहाँ से 4 कॉम्बिनेशन मिले। इसी तरह से यहाँ पर 4 इंटू 1 यानी कि फिर से 4 कॉम्बिनेशन मिलेंगे, और यहाँ पर 4 इंटू 4 यानी कि 16। कुल मिला के हमारे पास 24 ऐसे एलिमेंट्स होंगे जिनका ऑर्डर 5 होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है।